Hello everyone, myself mister Daya और आज हम लोग स्टडी करेंगे ट्वेल्थ के फिजिक्स के बारे में कि नोट्स कैसे बनाएँ। तो जिस मैं नोट्स सब प्रिपेयर कराने का तरीका बताऊँगा आप लोगों को, आप लोग कॉपी ले लेना और उसमें नोट्स करते जाना। जिसमें चैप्टर पहला है हमारा वैद्युत आवेश और क्षेत्र, Electric charge and field. छोटा सा नॉलेज है। वैज्ञानिक थेल्स को, वैज्ञानिक थेल्स को यूनानी विज्ञान का जनक कहते हैं। सेकंड है, सन 1646 में थॉमस ब्राउन ने ऊर्जा को जिसके कारण किसी पदार्थ को रगड़ने पर उसमें आकर्षण का गुण उत्पन्न हो जाता है, विद्युत या इलेक्ट्रिसिटी कहलाता है। इलेक्ट्रिसिटी शब्द की उत्पत्ति कहा जाए तो थॉमस ब्राउन ने सर्वप्रथम किया और इलेक्ट्रिसिटी शब्द की उत्पत्ति एम्बर शब्द से हुआ है। एम्बर शब्द ग्रीक शब्द है जिसको इलेक्-, जो इलेक्टम से उत्पन्न हुआ है। चलिए हमारा नेक्स्ट टॉपिक है विद्युत, इलेक्ट्रिक। वह ऊर्जा जिसके कारण किसी पदार्थ में हल्की वस्तुओं को आकर्षित करने का गुण उत्पन्न हो जाता है, विद्युत कहलाता है। हल्की वस्तुओं को आकर्षित करने का गुण उत्पन्न हो जाता है, वो क्या कहलाता है हमारा विद्युत। उदाहरण स्वरूप आप लोग दे, देखे होंगे, जैसे पेन को बाल से रगड़ने के पश्चात जमीन में रखने पर धूल मिट्टी इसमें चिपक जाते हैं। यहाँ भी इस पेन के जो प्लास्टिक है इस पर विद्युत उत्पन्न हो जाता है। आगे बढ़ते हैं। वैद्युत आवेश यह एक भौतिक राशि है जो विद्युतीय गुणों का प्रदर्शन करता है। चूंकि हमें ज्ञात है कि धारा बराबर आवेश बटा समय होता है, तो यहीं से हम लोग निकाल लेंगे आवेश बराबर धारा गुणित समय। यह एक अदिश राशि होता है, आवेश एक अदिश राशि है और इसका मात्रक कूलाम होता है। विमेय सूत्र टी ए, समय का टी और धारा का एम्पियर ए। यह वैद्युत व चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न करता है, ये दोनों प्रभाव उत्पन्न कर सकता है। आवेश दो प्रकार के होते हैं, आवेश दो प्रकार के होते हैं, धनावेश और ऋणावेश। जब दोनों सजातीय आवेश मतलब समान आवेश पास आएंगे तो प्रतिकर्षण होगा, और दो विजातीय आवेश जैसे धनात्मक और ऋणा ऋणावेश, धनावेश और ऋणावेश एक दूसरे के पास आएंगे तो आकर्षण होगा, आकर्षण आकर्षण होगा।
चलिए नेक्स्ट टॉपिक है हमारा आवेश उत्पत्ति का इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत, electronic theory of origin of charge की उत्पत्ति संबंधित पढ़ेंगे। तो हमें ज्ञात है कि प्रत्येक पदार्थ जो होता है प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन अर्थात अणुओं एवं परमाणुओं से मिलकर बना होता है और प्रत्येक परमाणु में धनावेश की कुल मात्रा ऋणावेश की कुल मात्रा के बराबर होता है। इसी कारण जो परमाणु की प्रवृत्ति होती है, प्रकृति होती है, वह उदासीन प्रकृति होती है। और किसी भी पदार्थ में विद्युत प्रवाहित होने का कारण उसका मुक्त इलेक्ट्रॉन होता है, मुक्त इलेक्ट्रॉन जो बाहर में भ्रमण करते रहता है। इलेक्ट्रॉन ऋणात्मक होता है, प्रोटॉन धनात्मक होता है और जो हमारा न्यूट्रॉन होता है वह उदासीन होता है, इस पर कोई चार्ज नहीं होता। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो, जो संयुक्त रूप से न्यूक्लियस कहलाता है, यह परमाणु के नाभिक पर उपस्थित होता है। एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। जब कांच की छड़ को रेशम के कपड़े से रगड़ा जाता है, कांच की छड़ को रेशम के कपड़े से रगड़ा जाता है तो कांच से इलेक्ट्रॉन निकलकर, कांच से इलेक्ट्रॉन निकलकर रेशम में चले जाता है। अतः कांच की छड़ धनावेशित तथा रेशम का कपड़ा जो होता है ऋणावेशित हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, मस्त टॉपिक है ये भी। पदार्थों को वैद्युत आवेश की गति के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है। तो पदार्थ को हम लोग तीन भागों में बांट सकते हैं, वो भी पदार्थों के वैद्युत आवेश की गति के कारण कितना गति करता है। तो इसमें पहला है हमारा चालक। तो जो पदार्थ अपने में से वैद्युत आवेश को बहने देते हैं, अर्थात जिसमें मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज्यादा होता है, वो चालक कहलाता है, कंडक्टर कहलाता है। इसका सर्वोत्तम चालक है हमारा चांदी। और उदाहरण ले सकते हैं, धातु है, पृथ्वी है, हमारा शरीर है, जंतु का शरीर है, गीला लकड़ी है। आगे बढ़ते हैं। दूसरा, विद्युत रोधी या इंसुलेटर। जो पदार्थ अपने में से वैद्युत आवेश को बहने नहीं देते, अर्थात जिनमें मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या न के बराबर हो, विद्युत रोधी पदार्थ कहलाता है। इसका उदाहरण देख लेते हैं, सूखी लकड़ी, रबर, कांच, प्लास्टिक, नायलॉन, एस्बेस्टास आदि।
ये एस्बेस्टास सर्वोत्तम कुचालक है। अब तीसरा है हमारा अर्धचालक। वह पदार्थ जिसकी चालकता चालक व कुचालक के बीच में हो, अर्थात जिसमें बाह्य स्रोत लगाने से मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ जाती है, वो कहलाता है अर्धचालक, सेमी कंडक्टर। एग्जाम्पल है इसका जर्मेनियम, सिलिकॉन आदि। भूसंपर्क, जिसको हम लोग अर्थिंग भी बोलते हैं, तो आवेशित पदार्थ, आवेशित पदार्थ को पृथ्वी से जोड़ना ही हमारा भूसंपर्क कहलाता है, जिससे कोई भी, जैसे बड़े-बड़े बिल्डिंग के ऊपर तांबे का तार लगाकर धरती से जोड़ दिया जाता है ताकि आसमानी बिजली उस तांबे के तार के माध्यम से पूरा नीचे चला जाए, पृथ्वी पर उसका आवेश चला जाए। प्रेरण द्वारा आवेशन, प्रेरण द्वारा आवेशन, नेक्स्ट हमारा टॉपिक है प्रेरण द्वारा आवेशन। चलिए, जब किसी आवेशित छड़ को किसी अनावेशित चालक के पास लाया जाता है तो अनावेशित चालक के पास वाले सिरे पर विजातीय आवेश तथा दूरवर्ती सिरे पर सजातीय आवेश उत्पन्न हो जाता है। अर्थात ये है, जब किसी आवेशित छड़ को अनावेशित छड़ के पास लाया जाता है तो दूर पर क्या होता है, सजातीय आवेश उत्पन्न हो जाता है। इस क्रिया को आवेश का प्रेरण कहते हैं या स्थिर विद्युत प्रेरण कहते हैं। मस्त टॉपिक है, छोटा सा बढ़िया है, इसको ध्यान से पढ़िएगा, अच्छे से नोट करते जाना है। स्वर्ण पत्र विद्युत दर्शी, गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप, इसका डेफिनेशन है, स्वर्ण पत्र विद्युत दर्शी एक ऐसा उपकरण है जिसकी सहायता से किसी पदार्थ में आवेश की उपस्थिति का संसूचन तथा उसकी ध्रुवता का पता लगाया जाता है। नाम से ही स्पष्ट है, विद्युत दर्शी विद्युत आवेश को शो करने वाला, दर्शाने वाला। नामांकित चित्र देख लीजिए, ऐसे ही बनाना है आप लोगों को, जिसमें धातु की एक चकती लगी है, कार्क लगा है, धातु की छड़ लगा है, कांच का पात्र है, सोने की पन्नी है, टीन की पन्नी, ये सोने की पन्नी। तो बस इसी को आपको शो करना, जब किसी बाह्य आवेश को धातु की चकती के थ्रू धातु के छड़ के द्वारा नीचे भेजा जाता है तो सोने की पन्नी जो रहती है फैल जाती है। बस यही है इसका क्रियाविधि।
स्क्रीनशॉट करके इसका बनावट, कार्यविधि भी नोट कर लेंगे। अब वैद्युत आवेश के मूल गुण मोस्ट आईएमपी है। आवेश का संरक्षण, आवेश का क्वांटमीकरण और आवेश।